मैं लगातार पस्मित दिल्ली लोकसवाच्षेतर का भर्मन कर रहा हूँ भर्मन करते करते पहुच गया हूँ नजबगर जीला और इस वक्त मैं मौजूद हूँ नगली डेरी में तस्बीर में देख सकते हैं कई तरह के यहाँ पर जानवर है तभी हमारे देश का परधान मंत्री का निर्ने हो पाएगा कि चार जून को किसके सिर पर ताज सजने वाला है क्या लग रहा भाई या क्या महोल बंड आपके तरफ से पताई आपको नाम क्या हुआ रामकुमार मेरा नाम है क्या लग रहा है लग रहा है कि बिजेपी की सरकार बनेगी इस बार ऐसा क्यों ऐसा ही क्यों कि महोल है आपके छेतर से दो परबल दावेदार है एक कमल जी सारावत भाजपा से और आम आनी पार्टी से महावल मिस्राजी है तो यहां से क्या महावल बन रहा है आपका कह नहीं सकते कौन जीतेगा कौन जीतेगा आपको क्या लग रहा है आपके छेतर में क्या लग रहा है हम तो बताया ने आप से दोनों की संभावना है या ने कोई भी आ सकता है कोई भी आ सकता है दस सालों से परवेशिंग साहिब जी यहां पर सांसद रहे हैं क्या दस सालों में कुछ काया कल्प हो पाया आप के रिया का तो फिर तो मोधी जी घुड़ूंड रहे हैं आप देश में आप मोधी की अलग बात है ना हां वो तो कें सेंटर गुवर्मेंट म तो छेत्र का जरूरी विकास होना है ना तो आपके छेत्र के बात हो रहे हैं और परवेश बरमा कमल जी सहरावत के नाम पर कोई वोट नहीं दे रहा है क्या लग रहा है अंकल आपके तरफ से दो परतियासी परवल दावेदार है दोनों की मीज़ाइदे कुछ आप आप पार्टी क्या मोका मीलेगा इस बार के जरिवाल जी को साथ लोग सबासिफ दिल्ली का 2019 में भाचपा कुथी दिल्ली में इस बार इंडिया एलाइंस बना यह महुल मिल्साजी कैसे नेता है अब के इसाफ से नेता यह भी पुराने नेता है बढ़ी है जन्संपर्की है लोगों से सबसे जन्जन से पैचान नहीं तो क्या लग ना जब गर एडिया का पुरहने वाले हैं यहां क्या महुल बनना दिख रहा है आपको महुल ताप से लोगों से बाचित करते हैं मैं आपको दिखा रहा हूं तस्वीर नगली डेरी का देख लिए क्या है क्या भाईया लग रहा है आपको इस वार्चुनाव में कौन आपके लिए बढ़िया होगा पेजरीबाज यह मोदी जी हम लोग को तो यहीं ठीक है तो यह क्या भैस काल आपका कह रहा है माइंड अपना इस बार क्या मोहल बन रहा है केजरीबाल जी का लोग स्वाम जाने का हां बोट उट करते हैं अठरबर्स हुआ है जाद आए चबीश है बोट ने किया अज तक बोट किजिए आपका बोट बहुत जरूरी है देश के लिए आपकी बार करें चलिए और लोगों से बात करते हैं जानते हैं राय लेते हैं क्या लग रहा है पहले इंसे बात करते हैं क्या लग रहा है आपको यहां क्या महुल बन रहा है केजरीवाल जी का मोदी जी का कजरीवाल का मावान है यहां क्या बबाबा केजरीवाल केजरीवाल मोदी जी मोद है उमीद है मुझे यह बताएं यहां से दो प्रवल दावेदार हैं भाजपा से हैं कमल जी सराबत और आम आदमी पार्टी से महावल मिस्रा टकर देंगे महावल मिस्रा जी पूरा वो लेकर आएगा महावल मिस्रा क्या लेकर आएंगे बोट पूरा बोट इतना उमीद है यह नगली डेड़ी का क्या महुल बन रहा है बताती है आम आदमी को होगा आदमी पाटी वोट करते हैं आप क्यों नाम नहीं उसमें कोशिस नहीं क्या करवाने के लिए करते हैं चुनाव में बोट करते हैं इधर आए इधर आए आपके अरिया में विकास का काड़िये आपके लिए कौन बढ़ियां है आपके लिए के लिए जिए मोधी जी हां कौन बढ़ें के जडी वाली जी ए मोधी जी फिरभी आपके लिए कोन होगा देखिये नंना कौन आपके लिए काम काम क grands का कर discounts आपकी आपकी मांगा मंदिर का मुद्दा रहेगा ना विकास का मुद्दा रहेगा इमांदारी का मुद्दा रहेगा मोदी जी इमांदार नेता हैं हम तो चाहेंगे मोदी जी बने और मंदिर की बात नहीं है अच्छा इमांदारी की बात तो फिर देश चलाने के लिए सही नेत्रतु की है आपके च्षेतर में तो किया कुछ बदला हुआ के रिया मेंहों से संतुष्ट नहीं है उनका बहुत अच्छा काम नहीं है तो इसたい prawd बदलने से क्या हो जाएगा पेकेश तो वही है ना पार्टी तो वही है ना ऐसा नहीं प्रत्यासी बदलने से प्रत्यासी बदलने से घ्रावत तब केजरीबाल टीम से आप मोदी जी चलिए आपके लिए मोदी जी बोट करते हैं यहाँ पर इंडिया एलाइंस हुआ है यहाँ पर केजरिवाल जी की टीम में से महावल मिसरा जी है और दूसरे तरफ से है कमल जी चाहब भाजपास है तो यहाँ पर उसकी बात हो रहे हैं पर दस साल से प्रवेशिंस साहिव रहे हैं कुछ कायकलब हो पाया आपके लिया का बदेख लिए कायकलब आपके सामने सर प्रतक्स को परमाण क्या हाथ कंगन को आरसी क्या आपके आगे हैं सब कुछ तो आप बताईए क्या लग रहा है इस वाब लाव होगा विकास के नाम पर होगा विकास के नाम पर होगा तो लोग बीच में कड़े की टकड़ है एक कुछ नहीं करते हैं नहीं करते हैं आप बोट करते हैं नहीं करते हैं आप बोट करते हैं नहीं करते हैं चलिए बोट नहीं करते हैं कुछ देश में इसी विवस्ता होनी चाहिए कि जो लोग जहां रह रह रहे हैं वहां से बोट दे सके चुकि किसी का बोट फालतू ना जाए लेकिस सबसे बड़ी बात या है कि मैं पस्मित दिल्ली लोकसभा छेतर का भर्मन कर रहा हूं और यहां से लोगों की परतिक्रिया ले रहा हूं कि भाईया यहां से क्या महोल बन रहा है यहां से भाजपा से हैं कमल जी सहरावत जो पहली बार केंडिट बनी है लोगसवा परत्यासी बनी है वहीं पर एक बार पार्शत तीन बार बिधायक एक बार सांसत रह चुके मावल मिस्रा जी मैदान में उतरे हुए है क्या लग रहा है यहां महावल मिस्रा यह कमल जी इस जो बटाएगा उनका जिसका ज्य ज्यादा वोट पड़ेगा ते Chaok पुछ नहीं काम हुआ हमारे लाके गी तो बदलाव होगा इस बार अब देखो अब जनता है जनता तो चाहेगी भाई जो सरकार काम करेगी हो आए चलिए क्या लगरा भाई आपको आपने बोलिएगा चलिए यह नहीं बोलेंगे यही बात है यही तस्वीर है मैं आपको पोचाई है अगर आपको यह प्रस्तुती अच्छी लगी है तो देश हीत में जरूर शेयर करें धन्यवाद हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें हुआ